Hello friends, welcome to Swastikclasses. आज है इकतीस जनवरी और आज हम लोग इकतीस जनवरी से बनने वाले जितने भी इंपॉर्टेंट Current Affairs हैं उनके बारे में लोग डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम लोग सबसे पहले एक मोटिवेशनल लाइन देखेंगे। मोटिवेशनल लाइन ये है कि यूँ ही नहीं मिलती राही को मंजिल। जी हाँ, यूँ ही नहीं मिलती राही को मंजिल, एक जुनून सा दिल में जगाना पड़ता है। पूछा चिड़िया से कैसे बनता है आसियाना, तो बोली तिनका तिनका उठाना पड़ता है। तो फ्रेंड्स, बिना देरी किए हम लोग देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन पूछा जा रहा है, हाल ही में आरपीएफ ऑब्लिक आरपीएसएफ कर्मियों को किसने जीवन रक्षा पदक पुरस्कारों से सम्मानित किया है? ऑप्शन नंबर ए है प्रधानमंत्री, बी है राष्ट्रपति, सी है गृह मंत्री एंड डी है रक्षा मंत्री। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी राष्ट्रपति। जी हाँ, हाल ही में आरपीएफ ऑब्लिक आरपीएसएफ कर्मियों को राष्ट्रपति ने जीवन रक्षा पुरस्कारों से सम्मानित किया है। कहने का मतलब ये है कि भारत की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने जनवरी 2023 में आरपीएफ ऑब्लिक आरपीएसएफ कर्मियों को जीवन रक्षा पदक पुरस्कारों से सम्मानित किया है। बात करते हैं पुरस्कार विजेताओं के बारे में। तो देखिए फ्रेंड्स, पहले पुरस्कार विजेता हैं जयपाल सिंह, जो कि हेड कांस्टेबल हैं उत्तर रेलवे के। अगले थे सुरेंद्र कुमार, जो कि कांस्टेबल हैं उत्तर रेलवे के। और अगले हैं भूदाराम सैनी, वो भी क्या हैं, कांस्टेबल। अब देखते हैं फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न पूछा जा रहा है कि हाल ही में यूनिलीवर के नए सीईओ कौन बन गए हैं? ऑप्शन नंबर ए है हेन सुमाकर, बी है थॉमस, सी है एलिजाबेथ एंड डी है डेविड। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option number A Hein Schumacher. कहने का मतलब ये है कि हाल ही में यूनिलीवर के नए सीईओ हेन सुमाकर जी बन गए हैं। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि वह एलन जॉब का स्थान लेंगे, जिन्होंने सितंबर 2022 में यूनिलीवर से सेवानिवृत्त होने के अपने इरादे की घोषणा की थी। अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए, अगला प्रश्न पूछा जा रहा है कि भारतीय वायुसेना के नए वाइस चीफ कौन होंगे? ऑप्शन नंबर ए है air marshal Harjeet Singh Arora, B है air marshal AP Singh, C है air marshal Sandeep Singh and D है इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option number B air marshal AP Singh, जिनका इमेज आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं। कहने का मतलब ये है कि वह it means air marshal AP Singh air marshal Sandeep Singh की जगह लेंगे। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि एपी सिंह वर्तमान में मध्य वायु कमान के air officer commander in chief के रूप में सेवारत हैं। बात करते हैं कि किस तारीख को ये पदभार ग्रहण करेंगे। तो फ्रेंड्स, वह 1 फरवरी 2023 को वाइस चीफ के रूप में कार्यभार संभालेंगे। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि वह राष्ट्रीय रक्षा अकादमी, रक्षा सेवा स्टाफ कॉलेज और राष्ट्रीय रक्षा कॉलेज के पूर्व छात्र हैं।
अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए, अगला प्रश्न पूछा जा रहा है कि हाल ही में प्यूमा इंडिया ने किसको अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? ऑप्शन नंबर ए है महेंद्र सिंह धोनी, बी है विराट कोहली, सी है हरमनप्रीत कौर एंड डी है कैटरीना कैफ। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option number C Harmanpreet Kaur. कहने का मतलब ये है कि हाल ही में प्यूमा इंडिया ने हरमनप्रीत कौर को अपना नया ब्रांड एम्बेसडर बनाया है और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि वह 2023 में पूरे साल ब्रांड के फुटवियर, परिधान और एसेसरीज का प्रचार करेंगी। बात करते हैं हरमनप्रीत कौर के बारे में। तो फ्रेंड्स, हरमनप्रीत कौर जो हैं वो भारतीय महिला क्रिकेट टीम की कप्तान हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न पूछा जा रहा है कि हाल ही में आईएमएफ के अनुसार कौन सा देश दुनिया में सबसे तेज़ी से बढ़ती प्रमुख अर्थव्यवस्था बना रहेगा? क्वेश्चन फिर से रिपीट करते हैं। प्रश्न पूछा जा रहा है कि हाल ही में आईएमएफ के अनुसार कौन सा देश दुनिया में सबसे तेज़ी से बढ़ती प्रमुख अर्थव्यवस्था बना रहेगा? ऑप्शन नंबर ए है चीन, बी है भारत, सी है अमेरिका एंड डी है सऊदी अरब। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी भारत। जी हाँ, हाल ही में आईएमएफ के अनुसार भारत देश दुनिया में सबसे तेज़ी से बढ़ती और प्रमुख अर्थव्यवस्था बना रहेगा। और महत्वपूर्ण बात यह है कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष it means IMF ने विश्व आर्थिक आउटलुक के जनवरी अपडेट में कहा कि भारत वैश्विक प्रतिकूलताओं के बावजूद दुनिया की सबसे तेज़ी से बढ़ती प्रमुख अर्थव्यवस्था बना रहेगा। और बात करते हैं आईएमएफ के बारे में, तो देखिए आईएमएफ ने कहा है कि भारत लचीली घरेलू मांग की वजह से 2024 में 6.8 परसेंट तक पहुंचने से पहले 2023 में 6.1 परसेंट की दर से बढ़ेगा। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न पूछा जा रहा है कि किस राज्य में जी ट्वेंटी रोजगार कार्य समूह की पहली बैठक आयोजित की जाएगी? ऑप्शन नंबर ए है राजस्थान, बी है दिल्ली, सी है मुंबई एंड डी है पुणे। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए राजस्थान। कहने का मतलब ये है कि जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की पहली रोजगार कार्य समूह की बैठक राजस्थान के जोधपुर में 2 से 4 फरवरी 2023 तक आयोजित की जाएगी। बात करते हैं बैठक में कितने लोग शामिल होंगे, तो फ्रेंड्स बैठक में तिहत्तर से अधिक प्रतिनिधि शामिल होंगे। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न पूछा जा रहा है कि किस शहर को आंध्र प्रदेश की नई राजधानी बनाया जाएगा? ऑप्शन नंबर ए है विजयवाड़ा, बी है विशाखापट्टनम, सी है तिरुपति एंड डी है काकीनाडा। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी विशाखापट्टनम। कहने का मतलब ये है कि 31 जनवरी 2023 को आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री वाई एस जगन मोहन रेड्डी ने विशाखापट्टनम शहर को राज्य की राजधानी बनाने की घोषणा की है। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि राज्य सरकार की तीन राजधानियों का निर्माण करने की योजना है, जिसमें अमरावती को विधायी राजधानी, विशाखापट्टनम को कार्यकारी राजधानी और कुरनूल को न्यायिक राजधानी के रूप में विकसित किया जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं।
अगला प्रश्न पूछा जा रहा है कि हर गांव हरियाली पहल ने कितने लाख पौधे लगाने का रिकॉर्ड बनाया है? ऑप्शन नंबर ए अस्सी लाख, बी है नब्बे लाख, सी है सौ लाख एंड डी है पचास लाख। तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी नब्बे लाख, it means ninety lakh. कहने का मतलब ये है कि जम्मू कश्मीर सरकार की महत्वाकांक्षी पहल हर गांव हरियाली ने 2022 से 23 के दौरान एक दशमलव तीन पाँच करोड़ पौधे के निर्धारित लक्ष्य के मुकाबले नब्बे लाख पौधे लगाए गए हैं। बात करते हैं यह अभियान कब शुरुआत हुई थी। तो फ्रेंड्स यह अभियान जो है नवंबर 2021 में शुरू किया गया था। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न जो है वो क्रिकेट से रिलेटेड है। पूछा जा रहा है कि किस क्रिकेटर ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास ले लिया है। ऑप्शन नंबर ए है भुवनेश्वर कुमार, बी है अमित मिश्रा, सी है मुरली विजय एंड डी है रॉबिन उथप्पा। तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option number C Murali Vijay. कहने का मतलब ये है कि भारत के पूर्व सलामी बल्लेबाज मुरली विजय ने 30 जनवरी 2023 को अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास लेने की घोषणा की है। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि उन्होंने सभी प्रारूपों में सतासी अंतर्राष्ट्रीय मैचों में भारत का प्रतिनिधित्व किया है, जिसमें इकसठ टेस्ट मैच हैं, सत्रह वनडे हैं and nine T twenty match खेले हैं। कहने का ये मतलब है कि मुरली विजय ने टोटल 87 मैच खेले हैं, जिसमें से इकसठ टेस्ट मैच है, सत्रह वनडे है और नौ टी ट्वेंटी है। अब देखते हैं आज के Current Affairs का लास्ट क्वेश्चन। आखिरी प्रश्न पूछा जा रहा है कि गुजरात मैरीटाइम क्लस्टर के पहले सीईओ कौन नियुक्त हुए हैं? ऑप्शन नंबर ए है आर चौधरी, बी है माधवेंद्र सिंह, सी है नवीन जिंदल एंड डी है इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option number B Madhavendra Singh. कहने का मतलब ये है कि Gujarat maritime cluster it means GMC देश में अपनी तरह का पहला कमर्शियल मैरीटाइम क्लस्टर है, जिसका उद्देश्य it means purpose मानकों की समुद्री सेवाओं के लिए एक केंद्र बनाना है। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि यह भारत का पहला और एकमात्र समुद्री क्लस्टर है। फ्रेंड्स अगर आप लोग को आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो आप लोग इसे लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर कीजिए। और फ्रेंड्स इसी टाइप के और भी वीडियो आप लोग पाने के लिए इसे सब्सक्राइब कीजिए। आज के लिए इतना ही। Thank you very much.